हाई डेवलपर्स, अब बात करते हैं कि जावा के थ्रू अगर हमें डाटा इंसर्ट करना हो डेटाबेस के अंदर तो वो कैसे करेंगे। सो, अगर आपको ये नहीं पता कि कनेक्शंस वगैरह कैसे बनाने हैं जावा के अंदर एंड डेटाबेस के अंदर, तो आप वीडियो नंबर 70 देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है पूरी प्लेलिस्ट का। बिकॉज देखो, अगर मैं हर वीडियो के अंदर कनेक्शन बनाऊंगा ना तो 20-22 मिनट हर बार जाएंगे, तो वो मैं नहीं चाहता, इसलिए कनेक्शन मैंने एक बार बना दिया था। उसके बाद मैंने गेट डाटा के लिए एक अलग से वीडियो बनाई है ताकि हम लोग ये चेक कर सकें कि डाटा गेट कैसे कर सकते हैं डेटाबेस से जावा के अंदर। अब हम लोग इंसर्ट कैसे कर सकते हैं वो देखने वाले हैं। सो, सबसे पहले हमें एक फंक्शन बनाना पड़ेगा डाटा को इंसर्ट करने के लिए, उसके बाद में हमें क्वेरी को एग्जीक्यूट करना पड़ेगा एंड क्वेरी एग्जीक्यूट करते ही हमारा डाटा इंसर्ट हो जाएगा और चेक करेंगे डाटा प्रॉपरली इंसर्ट हुआ है या नहीं हुआ है, और एक दो इंटरव्यू क्वेश्चन भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, और एक छोटी सी एक्सरसाइज भी रहेगी आपके लिए कि वो मैं आपको बता दूंगा बाद में, अभी नहीं बता रहा। सो, वापस से प्रोजेक्ट के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा गेट कनेक्शन नाम से एक फंक्शन बना हुआ है। इसी फंक्शन को हम लोग यूज करेंगे कनेक्शन को बनाने के लिए, राइट? बिकॉज इसके अंदर हम लोगों ने पासवर्ड और यूजर नेम वगैरह सब कुछ सेट कर रखा है। जब हम लोगों ने गेट डाटा यूज करा था तब भी हम लोगों ने ये गेट कनेक्शन वाला फंक्शन यूज करा था। अब हम लोग इंसर्ट के लिए एक फंक्शन बनाते हैं, उसके अंदर कुछ कोड लिखेंगे और बाद में हमारा डाटा इंसर्ट हो जाएगा। सो मैं यहाँ पे स्टैटिक फंक्शन ही बनाऊंगा, पब्लिक स्टैटिक वॉइड और उसके बाद में लेट्स से Insert Data, ये हम लोग फंक्शन का नाम रख देते हैं। राइट, उसके बाद हम लोग ट्राई कैच ब्लॉक यूज करेंगे। आप डायरेक्टली एक्सेप्शन थ्रू भी यूज कर सकते हो, बट ट्राई कैच मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। और इवन देखो, मैं अगर चाहूँ तो इस कोड को डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ, यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर सकता हूँ, बट मैं चाहता हूँ कि जैसे मैं कोड लिख रहा हूँ आप भी ऐसे कोड लिखो। जितना आप ज़्यादा कोड लिखोगे आपकी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी, आपको कोड थोड़ा बहुत याद भी होगा, आपके लॉजिक भी सुधरेंगे और आपकी प्रोग्रामिंग के ऊपर ज़्यादा अच्छी कमांड बनेगी, राइट। तो हम लोगों ने कैच ब्लॉक लगाया, ट्राई ब्लॉक लगाया, अब हम लोग इसके अंदर कैच ब्लॉक भी लगा देते हैं। और कैच ब्लॉक के अंदर हम लोग एरर लेने के लिए यहाँ पे एक्सेप्शन क्लास का एक पैरामीटर ले लेते हैं ई, और यहाँ पे एक मैं शाउट करवा देता हूँ और यहाँ पे लिख दूंगा मैं एरर स्पेस और ई। ये क्या करेगा, जो भी एग्जैक्ट एरर होगा वो हमें दे देगा। परफेक्ट। अब हम लोग यहाँ पे कोड लिखना स्टार्ट करेंगे। जैसा हम लोगों ने गेट कनेक्शन के लिए, गेट डाटा के लिए करा था, वैसे हम लोग यहाँ पे एक स्टेटमेंट लेंगे, स्टेटमेंट, और उसके बाद में यहाँ पे लिखेंगे get connection dot create statement, alright. और बाद में आप एक रिजल्ट लोगे। देखो लास्ट टाइम हम लोगों ने जो रिजल्ट लिया था ना वो पूरा एक रिजल्ट सेट टाइप का था, बिकॉज इसमें पूरा का पूरा हम लोग डाटा उठा के लेके आ रहे थे। बट अब हमें डाटा नहीं उठाना, तो यहाँ पे जो हमारा रिजल्ट होगा वो इंटीजर टाइप का होगा बेसिकली, राइट। और यहाँ पे हमें स्टेटमेंट के साथ में लिखना पड़ेगा डॉट एग्जीक्यूट अपडेट, राइट। इसके अंदर हम लोग हमारी क्वेरी लिखने वाले हैं। क्वेरी अगर मैं आपको एक बार के लिए दिखाऊं तो वर्क बेंच में हम लोगों ने लास्ट video के अंदर इंसर्ट वाली कमांड यूज करी थी, ठीक है, ये वाली। आप चाहो तो इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हो इधर डायरेक्टली, अदरवाइज मैं जैसा बता रहा हूँ कि मैं लिखना प्रेफर करता हूँ तो मैं यहाँ पे इसको टाइप करना ही प्रेफर करूंगा। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा इंसर्ट <clears throat> इनटू, उसके बाद में टेबल नेम, टेबल नेम है हमारा यूजर। आपके केस में अगर टेबल नेम अलग है तो आप अलग टेबल नेम लेंगे। और उसके बाद में यहाँ पे आप चाहो थोड़ा स्पेस दे सकते हो, स्पेस नहीं भी दोगे तो भी चलेगा। और यहाँ पे आपके जो जो फील्ड हैं, जैसे कि मेरे पास फील्ड है ID, name and email, right, ये तीन फील्ड हैं। एंड उसके बाद में हम लोग यहाँ पे लिखेंगे वैल्यूज की, हमें इन फील्ड्स की वैल्यूज क्या क्या देनी है, ऑलराइट। और उसके बाद में हम लोग यहाँ पे जो भी डाटा लिखेंगे वो सिंगल कोट्स के अंदर लिखेंगे, बिकॉज अगर मैं डायरेक्टली यहाँ पे लगा दूंगा कोट्स तो डबल कोट्स लगाऊंगा तो ये वाला कोट यहीं पे बंद हो जाएगा, राइट। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे सिंगल कोट्स यूज कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। सो, पहला तो वैसे भी इंटीजर है तो डायरेक्टली लिखेंगे थ्री, बिकॉज जो हमारी नेम है वो इंटीजर टाइप का है। और उसके बाद में हम लोग ले सकते हैं कोई भी नेम, जैसे कि मैं यहाँ पे लेता हूँ ब्रूस, और थर्ड वन मैं यहाँ पे ले लेता हूँ लेट से Bruce at the rate test dot com, right. और उसके बाद में यहाँ पे हमें इक्वल टू भी लगाना था, वो जो कि भूल गया मैं। एंड उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे शाउट करवा देते हैं जो भी हमारा रिजल्ट आता है। अगर यहाँ पे वन आता है ना, डायरेक्टली आप कह सकते हो कि इस तरीके से कर सकते हो, बिकॉज ये जो रिजल्ट है ना ये आपको पॉजिटिव वैल्यू देगा, तो सिंपली ऐसे लिख सकते हो इफ रिजल्ट अगर ट्रू है, राइट, तो आप कर सकते हो शाउट डेटा इंसर्टेड, राइट, इस तरीके से। ओके, और ये इंटीजर वैल्यू इसमें ना आप one equal equal to one check कर सकते हो, एल्स आप लोग यहाँ पे ले सकते हो शाउट सम एरर, राइट। और अगर आप इसको चेक भी करवाना चाहते हो कि रिजल्ट हमारा प्रिंट क्या कर रहा है, तो यहाँ पे भी आप एक शाउट लगा सकते हो, और यहाँ पे लगा देता हूँ मैं डायरेक्टली रिजल्ट, ठीक है। मेरे हिसाब से वन ही प्रिंट करेगा, तभी हम लोग वन इक्वल टू चेक करवा रहे हैं, कुछ और नहीं करवाया तो हम लोग उसके हिसाब से यहाँ पे कंडीशन को चेंज कर देंगे। बट आई होप ये वाली कंडीशन सही चलेंगी और हमारा डाटा भी इंसर्ट होगा। अच्छा, एक चीज़ जो चीज़ जरूरी वो तो हम लोग भूल ही गए, इसको फंक्शन को कॉल भी करवाना पड़ेगा। आप लोगों ने जैसे कि यहाँ पे गेट डाटा कॉल करवा रखा था ना, इसी तरीके से मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पहले इंसर्ट करवाता हूँ, ठीक है, Insert Data, ताकि एक बार डाटा इंसर्ट हो और बाद में वो डाटा हमें गेट भी हो जाए, क्योंकि तीन डाटा हो जाएंगे तब गेट करने के लिए। अभी तो दो ही डाटा है ना हमारे पास डेटाबेस में। आ, अगर मैं आपको ये वाला दिखाऊं तो दो ही डाटा है हमारे पास, सैम एंड पीटर। अब पहले ये इंसर्ट होगा, ये वाला फंक्शन इंसर्ट करेगा, उसके बाद में गेट डाटा, तो हमारे पास तीन रिजल्ट आने चाहिए। ऑलराइट, सो अब हम लोग क्या करते हैं, इसको एग्जीक्यूट करते हैं। अच्छा, ये एक्चुअली इंसर्ट हो गया है बिकॉज हम लोगों ने फंक्शन पहले पुट कर दिया था यहाँ पे, और बाद में आ, ये हमारा जो एग्जीक्यूशन है वो बाद में चली थी। सो मे बी ये फोर डाटा इंसर्ट कर दे, सो नहीं तीन ही करेगा, इट्स ओके। और अब अगर आप यहाँ पे भी चेक करोगे तो भी हमारे पास तीन ही डेटा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तीन ही है। सो लेट्स से हमें अगर फोर्थ डेटा भी इंसर्ट करना है तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोर और उसके बाद मैं ब्रूस की जगह पे कर देता हूँ टोनी, यहाँ पे Tony at the rate test dot com. तो जैसे मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा अब फोर्थ आईडी भी हमारी यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी हमें। सो, एक बार इसको भी चेक कर लेते हैं। ऑलराइट, तो देख सकते हो यहाँ पे okay there is a error, so let me check कि यहाँ पे एरर है क्या। MySQL write, just give me a moment. अच्छा, रीज़न ये रहा है बिकॉज हम लोगों ने यहाँ पे कोट्स नहीं डाले हुए, राइट। तो मैं यहाँ पे एक बार के लिए कोट्स भी डाल देता हूँ। और लास्ट टाइम तीन रिकॉर्ड्स इसलिए दिखा रहा होगा बिकॉज database में हमारे पास ऑलरेडी तीन रिकॉर्ड्स ही होंगे, इसलिए, राइट। अब मैं फोर्थ रिकॉर्ड इंसर्ट कर रहा हूँ तो अब डेफिनेटली फोर्थ वाला रिकॉर्ड जाना चाहिए। So here we go. Okay, तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसने पहले वन दिखाया, उसके बाद में इसने लिखा डेटा इंसर्टेड। अब ये तो हमारा डेटाबेस कनेक्शन कहाँ से आया सबसे पहले, बिकॉज हमारा ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट हुआ था, राइट। उसके बाद में ये इसने वन दिया, इस वाले शाउट से, इस वाले प्रिंट से, स्टेटमेंट से इसने वन दिया, उसके बाद डेटा इंसर्टेड इस कंडीशन में गया, बाद में डेटा कनेक्टेड फिर से आया बिकॉज अब हमारा ये वाला फंक्शन चल रहा था, आ, ये वाला गेट डेटा। तो इसने एक बार ये वाला प्रिंट करा और एक ही डाटा इसने प्रिंट कर दिया फोर्थ के फोर रिकॉर्ड, यहाँ पे आप देख सकते हो। और अगर आप यहाँ पे भी चेक करोगे तो आपको फोर रिकॉर्ड मिल जाएंगे। सो आप देख सकते हो फोर रिकॉर्ड मिल गए, राइट। सो इस तरीके से हम लोग डाटा इंसर्ट करवा सकते हैं। अब आ, मैं आपको बताता हूँ कि एक छोटा सा टास्क आपके लिए क्या है। आपके लिए टास्क ये है कि जो हम लोग डाटा इंसर्ट करवा रहे हैं ना, आ, हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है स्टैटिक, ये वेरिएबल के थ्रू आना चाहिए। पहले आप वेरिएबल डिक्लेयर करो और बाद में यहाँ पे चार टोनी और जो मैंने चीजें लिखी वेरिएबल आप यहाँ पे पेस्ट करो। वेरिएबल कैसे पेस्ट करोगे ये आप सीखो, और मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आप चाहो तो कोड पेस्ट भी करके बता सकते हो, या फिर छोटा सा सिंटेक्स लिख के बता सकते हो कि इस तरीके से हम लोग इसको पेस्ट करेंगे। अगर आपको स्टिल प्रॉब्लम आ रही है तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। इवन मैं आपको ये बता दूंगा कि आप कमांड लाइन से इनपुट लेके कैसे इंसर्ट करवा सकते हो, ऑलराइट। एंड नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर हम लोग डिलीट एंड वेयर क्लोजेस वगैरह भी देखेंगे। उसके बाद में हमारे पास कुछ ही वीडियोस बच जाएंगी जावा के ऊपर, सो हम लोग वो धीरे धीरे कवर करेंगे। और जल्दी ही रिएक्ट नेटिव का एक कोर्स भी आने वाला है। सो आप मुझे बता सकते हो कमेंट बॉक्स में बॉक्स में कि आपको कितना एक्साइटमेंट है, आपको सही लगता है या फिर हमें कुछ और ट्राई करना चाहिए, रिएक्ट नेटिव ट्राई नहीं करना चाहिए भी। Thank you guys, thank you so much for watching this video.